बढ़ते आगे, सिविल लाइंस में रहने वाले रोहित निषाद ने तैराकी में एक अलग ही मुकाम हासिल किया है। बता दें कि रोहित निषाद सिर्फ 24 साल के हैं और साधारण परिवार से ताल्लुक रखते हैं। उनके पिता एक नाविक है जो नाव चलाकर अपने परिवार का पालन पोषण किया करते हैं। खास बात तो यह है कि रोहित ने छह साल की उम्र में ही तैराकी में हाथ आजमाना शुरू कर दिया था। इतना ही नहीं, तैराकी के गुण सीखते हुए रोहित ने गंगा में डूबते हुए भी सैकड़ों लोगों की जान बचाई थी, जो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। तो जिन रोहित निषाद की आज हम बात कर रहे थे वो हमारे साथ इस खास कार्यक्रम में जुड़ गए। रोहित, बहुत बहुत स्वागत है khabarfast पर आपका।
Ma'am good morning.
Good morning. Rohit, सबसे पहले मैं आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस करना चाहूंगी क्योंकि आपको बहुत सारे विधायक और सांसद की तरफ से पुरस्कार पुरस्कार देकर सम्मानित भी किया गया है।
जी ma'am, thank you ma'am.
जी आ, रोहित, सबसे पहले मेरा सवाल आपसे ये है कि आपको स्विमिंग करने का थॉट कहाँ से आया? मतलब किसी ने आपको इंस्पायर किया है या फिर आ, कोई है आपके परिवार में जिन्होंने इनकरेज किया है स्विमिंग करने के लिए? मतलब स्विमिंग ही क्यों चूज किया आपने?
मैम मैं कान ए, कानपुर गंगा जी के किनारे रहता हूँ, गंगा मैया के चरणों में, और हमारे पापा नाविक हैं, उन्हीं के द्वारा पापा ने ही तैराकी हमें सिखाई है और उन्होंने उन्हीं के प्रेरित से आज मैं एक अच्छा स्विमर हूँ कानपुर में।
जी। जी। आ, रोहित, जैसे कि हमने आपकी स्टोरी सुनी है, स्टोरी पढ़ी है, तो ऐसे में एक बात आपने लिखी है कि सैकड़ों लोगों की जान आपने बचाई है गंगा में डूबते हुए, तो कितने लोगों की जान बचाई होगी, कोई आइडिया?
जी मैम, एक सौ चालीस पैंतालीस लोगों की मैंने जान बचा चुका हूँ लगभग, और काफी लोगों की जान बचा चुका हूँ।
जी, तो मतलब रो, रोहित हम लोग जी जी बोलिए।
एक एक साथ तो मैंने एक साथ तो मैंने ग्यारह लोगों की एक साथ पूरी बचाई है, अचानक नाव पलट गई थी और लग, कोरोना काल लॉकडाउन के समय पर।
जी। जी, तो रोहित हम लोग ये कह सकते हैं कि स्विमिंग आपने सिर्फ खुद के प्रोफेशन के लिए नहीं सीखी बल्कि दूसरों की मदद करने के लिए भी सीखी है।
यस मैम, दूसरों की मदद और बच्चों को भी प्रेरित करने के लिए स्विमिंग।
जी, हम्म जी। आ, रोहित, हमने सुना है कि आप बच्चों को स्विमिंग भी सिखाते हैं,
जी मैम, मैं अभी निःशुल्क मैं सेवा दे रहा था गंगा जी में, बच्चों को फ्री स्विमिंग सिखा रहा था और नाना राव में भी मैं सिखाया था। अब कानपुर विश्वविद्यालय में स्विमिंग सिखा रहा हूँ।
तो कितने सालों से आप स्विमिंग सिखा रहे हैं बच्चों को?
अ, मैं बच्चों को स्विमिंग सिखा रहा हूँ दो हज़ार सोलह से मैं।
जी, तो आपको ये अपॉर्चुनिटी स्विमिंग सिखाने के लिए बच्चों को कैसे मिली, जरा डिटेल में जानना चाहेंगे।
जी, बच्चों को स्विमिंग पहले मैं मैं एक लाइफ सेवर के पद पर कार्य कर रहा, फिर उसके बाद देखते देखते एक अनुभव बढ़ता रहा हमारा और देखते देखते फिर मैं एक ट्रेनर भी बन गया उसी के दो साल बाद।
जी।
पहले दो साल लाइफ सेविंग पद पर कार्य किया, फिर उसके बाद लाइफ पे प्रशिक्षण देने लगा दो साल बाद।
जी रोहित, हमने सुना है कि आपको सम्मानित भी किया गया है पुरस्कार से, तो ऐसे में आपसे जानना चाहेंगे क्या वो कोई कंपटीशन था, किस लिए पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, जानना चाहेंगे।
जी मैम, जो मैंने ग्यारह लोगों को बचाया था उसी के द्वारा हमें सम्मानित किया गया था और सांसद, विधायक और शासन प्रशासन दोनों तरफ से मिला था।
जी।
अभी हमारी
जी। रोहित, जैसे कि हम देखते हैं कि स्विमिंग की अगर हम लोग बात करते हैं तो एक फिजिकल फिटनेस जो होती है वो भी स्विमिंग के ज़रिए हमें देखने को मिलती है, तो लोग ज़्यादातर स्विमिंग करते हैं ताकि वो फिजिकल फिट रहे।
जी मैम,
लेकिन फिर भी आपसे जानना चाहेंगे स्विमिंग से किस तरीके के हेल्थ पर्सपेक्टिव से फ़ायदे हो सकते हैं?
इसके फायदे बहुत हो सकते हैं।
जी।
जैसे बॉडी में बॉडी में हमेशा एनर्जी बनी रहती है, बॉडी फिट रहती है और काफी स्टेमिना गेन होता है इससे।
हम्म। जी। रोहित, जैसे कि आपने ये बताया हमें कि आप फ्री में बच्चों को स्विमिंग सिखाते थे या सिखाते हैं, आज भी सिखा रहे हैं, तो बहुत सारे इक्विपमेंट्स होते हैं जिनकी ज़रूरत होती है स्विमिंग सीखने के लिए, तो उसका इंतज़ाम कैसे होता है, मतलब उसके लिए फंडिंग कैसे होती है, किस तरीके से आप वो सब चीज़ें मैनेज कर पाते हैं?
जी मैम, मैं माने जो भी हमारे पास कुछ पैसे रहते हैं उनसे बच्चों को जैसे किट ला दिया, स्विमिंग कॉस्ट्यूम ला दिया और भी हमारे पास रिंग लाइफ सेविंग वाला रिंग पड़ा रहता है, उसको भी मैं अपने उसमें ऐड कर लेता हूँ।
हाँ जी।
उससे सेफ्टी रहती है, कोई डूबने का डर नहीं रहता है।
जी, और रोहित, आपसे जानना चाहेंगे क्या अभी आप करंटली कहीं वर्क कर रहे हैं?
जी, कानपुर विश्वविद्यालय में अभी मैं वर्क कर रहा हूँ स्विमिंग पद पर।
ठीक है। रोहित, आपने अपना कीमती समय हमें दिया है, बहुत बहुत धन्यवाद। और आपसे काफ़ी अच्छा लगा बातचीत करके, किस तरीके से आप उन बच्चों की मदद करते हैं जो बच्चे शायद उतना फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं हो पाते हैं स्विमिंग सीखने के लिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद रोहित। ये थे हमारे साथ रोहित निषाद, जिन्होंने आपको बता दें कि फ्री में बच्चों को सिखाई है स्विमिंग और काफ़ी सारे बच्चों को, काफ़ी सारे लोगों की जान भी बचाई है। तो मतलब हम ये कह सकते हैं कि सिर्फ स्विमिंग पर्सनल लेवल पे या प्रोफेशनली हम नहीं सीखते, लेकिन आपको बता दें कि स्विमिंग हम दूसरों की मदद करने के लिए भी सीख सकते हैं और एक जीता जागता उदाहरण जो है आप हमारे सामने आए हैं आज रोहित निषाद। चलिए बढ़।